इस चैप्टर में हम बात करेंगे न्यू डॉक्यूमेंट की। हमारे पास यहाँ पे न्यू डॉक्यूमेंट क्रिएट करने के दो तरीके हैं। हम Adobe Illustrator का जो शॉर्ट की है वो भी इस्तेमाल कर सकते हैं, या फिर फाइल में जाके न्यू पे क्लिक भी कर सकते हैं। यहाँ पे बिल्कुल इसके बराबर में आप देख सकते हैं कि हमें इसका जो शॉर्टकट है वो भी हमें यहाँ पे बताया गया है, कंट्रोल प्लस एन। अगर मैं यहाँ पे कंट्रोल प्लस एन प्रेस करूँ तो हमारे पास यहाँ पे न्यू डॉक्यूमेंट जो है वो आ जाएगा। हमारे पास यहाँ पे काफ़ी सारे ऑप्शंस दिए गए हैं जिसको हम एडिट करके हमें जो डॉक्यूमेंट चाहिए वो हम बना सकते हैं। लेकिन सबसे पहले मैं काम ये करूँगा, मैं फ़िलहाल यहाँ पे एडवांस को हाइड करूँगा ताकि हम फ़िलहाल इस मेन्यू को डिस्कस करें, उसके बाद हम एडवांस की तरफ जाएं। मेरे पास अभी सबसे पहला जो ऑप्शन आ रहा है वो आ रहा है डॉक्यूमेंट नेम का। अगर मैं यहाँ पे इसको डॉक्यूमेंट नेम ना दूँ तो बाद में भी मैं इसको एडिट कर सकता हूँ, लेकिन अगर आप चाहते हैं कि आप शुरू में ही इसको डॉक्यूमेंट नेम दे दें तो आप यहाँ से इसको दे सकते हैं, न्यू डॉक्यूमेंट। उसके बाद हमारे पास यहाँ पे प्रोफाइल्स मौजूद हैं जिसकी मदद से हम कोई भी ऐसा बैकग्राउंड जो कि हमें चाहिए वो हमारे पास यहाँ पे मौजूद हो सकता है। जैसे कि मुझे चाहिए प्रिंट, तो मैं प्रिंट पे क्लिक करूँगा और हमारे पास जो इसकी सेटिंग्स हैं वो बाय डिफ़ॉल्ट आ जाएंगी। जैसे कि इसने पॉइंट सेलेक्ट कर लिया, अगर मैं यहाँ से वेब सेलेक्ट करूँ तो यहाँ पे इसने ऑटोमेटिकली पिक्सल्स जो है वो सेलेक्ट कर लिए। उसके बाद हमारे पास यहाँ पे नंबर ऑफ आर्ट बोर्ड्स भी हैं। अगर मुझे दो पेजेस चाहिए तो मैं यहाँ पे टू सेलेक्ट करूँगा, अगर मुझे यहाँ पे छः पेजेस चाहिए तो मैं यहाँ पे सिक्स कर दूंगा और हमारे पास यहाँ पे तमाम जो सिक्स पेजेस हैं वो इसी साइज़ के बन जाएंगे। लेकिन मुझे यहाँ पे एक ही पेज चाहिए तो मैं इसको वन ही रहने देता हूँ। उसके बाद हमारे पास यहाँ पे साइज़ है पेज का। बाय डिफ़ॉल्ट जो वेब का साइज़ होता है वो इसने मुझे जनरेट करके दे दिया, छः सौ चालीस, आठ सौ, नौ सौ साठ। आप अगर मेरे ट्यूटोरियल्स देखते हैं तो नाइन सिक्सटी से आप काफ़ी ज़्यादा वाकिफ़ होंगे, क्योंकि हमने नाइन सिक्सटी को काफ़ी मरतबा यूज़ किया है हमारे Website के ट्यूटोरियल्स में, या फिर जो हमने वेब लेआउट्स बनाई हैं उसमें, या फिर हमने जो वर्डप्रेस की थीम डेवलप की थी उसमें भी हमने उसकी विड्थ जो है वो नाइन सिक्सटी पी एक्स ही रखी थी। उसके अलावा मेरे पास यहाँ पे एक हज़ार चौबीस, सात सौ छियासी और बारह सौ अस्सी बाय आठ सौ भी मौजूद है। उसके अलावा हम यहाँ पे मुझे अगर कस्टम विड्थ एंड हाइट चाहिए तो मैं यहाँ से सेट कर सकता हूँ। मैं यहाँ से चेंज कर सकता हूँ यूनिट्स को पॉइंट्स में, इंचेस में, मिलीमीटर्स में और पिक्सल्स में। मेरे पास यहाँ पे एक और ऑप्शन है कि मैं यहाँ पे लैंडस्केप मुझे हमारा पेज चाहिए या फिर वर्टिकल पेज चाहिए, तो उन दोनों को भी मैं यहाँ से कंट्रोल कर सकता हूँ। हमारे पास यहाँ पे एक और ऑप्शन है, अगर आप फोटोशॉप यूज़ करते हैं तो आपके लिए ये जो ऑप्शन है वो न्यू हो। ब्लीड का ऑप्शन प्रिंट मीडिया में काम आता है। अगर आप कोई भी ऐसी चीज़ बना रहे हैं जो कि आपने प्रिंट करवानी है तो आपको कुछ स्पेस छोड़ना पड़ेगा ताकि वो सेफ साइड हो आपके डॉक्यूमेंट के लिए। अगर आपने अपने पेज में या फिर कोई भी ऐसा डिज़ाइन जो आपने बनाया है उसमें एक इंच की जगह छोड़ी है और उसके बाद आपने उसको अपना जो डिज़ाइन है वो आपने यहाँ पे बनाया है, तो वन इंच का जो एरिया है वो आपके लिए सेफ एरिया कहलाएगा, जो कि प्रिंटिंग में कटेगा नहीं। तो इसमें आप यहाँ से पिक्सल्स में दे सकते हैं, जैसे कि मैंने यहाँ पे पिक्सल सेलेक्ट किया हुआ इसलिए यहाँ पे भी पिक्सल्स आ गया। अगर मैं यहाँ पे इंचेस सेलेक्ट करूँ तो हमारे पास यहाँ पे इंचेस ऑटोमेटिकली सेलेक्ट हो जाएंगे। तो मैं यहाँ पे पिक्सल फ़िलहाल रहने देता हूँ और यहाँ पे मैं इसको चेंज कर देता हूँ टेन पिक्सल्स, क्योंकि ये बॉटम लेफ्ट राइट आपस में लिंक हैं, इसलिए मेरे पास ये ऑटोमेटिकली यहाँ पे तमाम जितने भी बॉक्सेस हैं वहाँ पे ऑटोमेटिकली यही टेन पिक्सल्स आ गए। अगर मैं यहाँ से इसको हटा दूँ तो मुझे वन बाय वन करना पड़ेगा, मुझे टॉप का जो ब्रीड है वो रखना पड़ेगा, उसके बाद मुझे बॉटम का जो वैल्यू है वो भी मैन्युअली सेट करनी पड़ेगी। उसके अलावा हमारे पास यहाँ पे एडवांस में ऑप्शंस हैं कलर मोड, रास्टर इफेक्ट्स और प्रीव्यू मोड। कलर मोड में फ़िलहाल मेरे पास आर जी बी सेलेक्ट है क्योंकि मैंने ऊपर वेब डॉक्यूमेंट सेलेक्ट किया हुआ, और हमारे पास यहाँ पे सी एम वाई के भी मौजूद है जो कि प्रिंटिंग में काम आता है। उसके अलावा हमारे पास यहाँ पे जो रेजोल्यूशन है वो भी हमारे पास मौजूद है। इसकी जो रास्टर इफेक्ट्स हैं वो हाई रखनी है आपने थ्री हंड्रेड, वन फिफ्टी या फिर सेवेंटी टू। उसके बाद हमारे पास जो प्रीव्यू मोड है वो भी मौजूद है पिक्सल्स में या फिर ओवर प्रिंट में, लेकिन हम इन चीज़ों को रहने देते हैं, हम इनको बाद में डिस्कस करेंगे। और उसके बाद हम यहाँ पे ओके पे क्लिक करेंगे तो हमारे पास यहाँ पे डॉक्यूमेंट क्रिएट हो जाएगा। लेकिन उससे पहले हमारे पास यहाँ पे सी सिक्स में एक बटन है टेम्पलेट्स का, अगर मैं यहाँ पे क्लिक करूँ तो मेरे पास जो बाय डिफ़ॉल्ट इसके टेम्पलेट्स हैं वो यहाँ पे अवेलेबल हैं। लेकिन आप इंटरनेट से डाउनलोड कर सकते हैं वेब के टेम्पलेट्स या फिर कोई ऐसा डीवीडी कवर का टेम्पलेट या फिर जो हमारे पास बिल बोर्ड्स होते हैं या फिर हमारे पास जो फ्लायर्स होते हैं, उन तमाम चीज़ों के टेम्पलेट्स जो हैं वो इंटरनेट पे आपको फ्री ऑफ कॉस्ट मिल जाएंगे। अगर आपके पास ऐसा कोई कलेक्शन है तो आप यहाँ से उसको ओपन कर सकते हैं, लेकिन मेरे पास नहीं है तो इसलिए मैं यहाँ पे इसको ओके क्लिक करूँगा और हमारे पास जो ऑप्शन है वो यहाँ पे मौजूद हो जाएगा। आप देख सकते हैं हमारे पास जो रेड आउटलाइन है वो ब्लीड की है, हमारे पास यहाँ पे ये सेफ साइड है, उसके अंदर जो वाइट स्पेस आप देख रहे हैं ये हमारे पास कंप्लीट सेफ साइड है। हमने क्योंकि टेन पिक्सल्स का इसको स्पेस दिया है ताकि ये प्रिंटिंग में कटे ना। तो मिलते हैं अगले चैप्टर में, अल्लाह हाफिज़।